जलो गास, अभी हम लोग टीपोड का चालू करते हैं निए तुमको मैं जिंदा मत करो टीपोड का जो बेसिक्स रहता है ना बेसिक से लेकर प्रो लेबल का, जो तुम्हारे high लेबल कह सकते हो वो पूरा बताऊंगा इसमें कि like basic से आपको high में कैसे जाना है sanerity pot में and obviously हिंदी में बताऊंगा ताकि you know Indian audience जिनको English समझ में नहीं आती है और वो actually इस guide को इस्तमाल करके अपने sanerity pot को build कर सके properly ठीक है so यहाँ पर sanerity pot में guys पहले तो there are few terms जो आपको समझने की जरौत है तो जो मैं term बहुत frequently इस्तमाल करूंगा उसमें सबसे पहला आएगा तुम्हारा realm currency ठीक है तो realm currency is nothing जो तुम्हारे like coins होते है न जो तुम्हारे खटा होंगे sanerity pot में over time based on your like sanerity pot level वो तुम्हारे realm currency कहलाते है ठीक है which is this silver coins यहां पर तुम्हारे ठीक है second term तुम्हारा जो है that is यहां पर while of adaptal speed है basically यह while तुम्हारा जो तुम्हारा suppose ongoing you know furnishing जो build हो रहा होगा उसको speed up करने में तुरंत build करने में help करेगा ठीक है craft करने में help करेगा यह while of adaptal speed उसके बाद तुम्हारा जो आता है वो adaptal energy आता है time adaptal energy is nothing but तुम्हारा जो like serenity pot का level है न वो यह बढ़ाता है adaptal energy which can be represented by this symbol over here if you can see यहां पर जहां पर 3 लिखा हुआ level और 870 out of 1000 लिखा है उसके बाद एक symbol बना है blue color का that is your adaptal energy की जो क्या कहते हैं symbol है वो है ठीक है और adaptal energy तुम्हारा basically trust rank बढ़ाता है serenity pot में तो जितना ज्यादा trust rank होगा serenity pot में उतना ज्यादा तुम्हारी चीज़ें unlocked रहेंगी from हमारे क्या कहते हैं तबी के through ठीक है यहाँ पे और उसके अलावा there are few other things यहाँ पे जो आपको समयने की जुरत है जिसमें है सबसे पहला आता है तुम्हारा furnishing ठीक है यह तुम्हारी solo furnishing है लेकिन देर आर फ्यू क्या कह सकते है बंडल वाली furnishing होती है सैट कहते हैं जिसे हम तो यहाँ पे जो सैट है एक तुम्हारा आउट्डोर सैट है जो तुम प्लेस कर सकते हो इन ओडर तो गेन एडाप्टल एनरजी यहाँ पर ठीक है जैसे कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पर 210 एडाप्टल एनरजी मिल रही है इसको प्लेस करने पर लेकिन देर इस एनादर वन जो एक्स्क्लूजिव यहाँ प्र आउट्डोर सैट है इसको प्लेस करोगे तो तुमको ज्यादा एडाप्टल एनरजी गेन होगी प्लस ज्यादा चीज़ें प्लेस कर पाऊगे और लेस इस पेस उक्यूपाई करोगे तुम्हारा यहाँ पर सणरेटी पॉर्ट में अब तुम यह पूछोगे कि स्पेस क्या होता है तो इस पेस बीसिकली तुम्हारा होई बर्स के द्वारा असाइंड एक कह सकते हो कि मैमोरी होता है कि तुम उतने ही मैमोरी के आइटम यहाँ पे सणरेटी पॉर्ट में प्लेस कर सकोगे और तुमको अगर ट्रैक करना है कि तुम्हारे कितने आइटम प्लेस हैं करे बहुत सारे items प्लेस हो चुके है and it's already at limit and अब तुम इसके अलावा इस अहां पर और items प्लेस नहीं कर सकते हो that's what यहां पर load represent करता है जब यह like green रहेगा तो तुम्हारे समझ लोगी बहुत बहुत कम item है बहुत space है आराम से place करो चीज़े then यह जब yellow होगा तो yellow में तुम्हारा समझ लोगी आधे item place हो चुके है आधी space भर चुकी है ठीक है and उसके बाद तुम्हें side में जो types दिखरा होगा तो यह types represent कर रहा है कि कितने type की item तुम्हारे यहां पर placed है ठीक है या total number of item कितने placed है basically यह type अगर तुम सोचोगे ना कि type load से connection बैठ रहा है नहीं ऐसा कुछ नहीं है तुम्हारा usually size matter करता है कि जो तुम्हारा जो item जो जितना वड़ा place करोगे ना उतना जादा size लेगा वो तो वो type A की होगा लेकिन size ज्यादा occupy कर रहा है तो उसका कुछ relation नहीं है load और type का और उसके बाद तुमको यहां पर adapter energy दिखेगी कि तुम्हारा total adapter energy कितनी है current space की current space in the sense कि अगर if you can see यहां पर यह border दिख रही होगी border यह तुम्हारे एक island है ठीक है ऐसे multiple islands होते है if you can see on my screen यहां पर top पर देखो एक island दिख रहा है यहां पर यह सामने side में ठीक है यह another island है तो हर island की अपनी capacity होती है अपनी adapter energy होगी that can be represented from here यहां पर top पर ठीक है तो इस island की capacity almost full है and 2800 तुम्हारी almost क्या कहते है adapter energy है यहां पर ठीक है और और बाकी तुम्हारा left side में जो है वो island का नाम है ठीक है जो तुमको दिख रहा है यहां पर सो यह यहां पर तुम्हारे कह सकते हो कि UI वाला पार्ट हो गया कि क्या है यहां पे sanity pot में ठीक है and हमेशा गाईस जब इस टी pot में कुछ भी item प्लेस करो save button दवाना मत भूलना and अगर suppose तुम sanity pot में कुछ अपने से design करना है और save करना पड़ेगा नहीं तो वो as a set count नहीं होगा तो जब भी तुम एक item को जब भी तुम किसी को move करने को से करोगे तो पूरा set एक साथ move होगा तो that's the benefit of set यहां पे तो तुमको अपना like customized set बनाने को option भी होता है यहां पे मैं अब तुम लोग को guys थोड़ा basic से बता ज I think sanity pot हमको offer करता है book type का जिसमें basically task होते हैं जुनको तुम complete करोगे तो तुम्हारा blueprints यहां पे अगर तुमको दिख रहा हो यह blueprints यह तुम्हारे यह blueprint set के blueprint है यहां पे तुम ऊपर देख सकते हो furnishing set blueprint लिखा हुआ है तो यह तुमको यहां पे मिलेंगे जब यह task complete करोगे तो हमेशा जब सबसे पहले आप चालू कर रहा हो ना को like task नहीं करना है वह तो अपने आप भी complete हो जाएंगे अगर तुम नहीं फोकस करोगे तो तो दूसरा चीज़ जो करना है सबसे पहले आप सबसे पहले आप जब सबसे बना चुके होगे तो सबसे पार के अंदर जाना है यहां पे तबी से बात करोगे तो रेल्म डिपोर करके option अगर रेल्म डिपोर्ट आपका क्या है store है जहां से आप blueprints खरीद होगे usually अभी के टाइम पे blueprints बाहर भी मिल जाते हैं चैस्ट के थुरू रिमार्केबल चैस्ट के थुरू लेकिन तुम्हारे जो blueprints है न वो यहां पे क्या कहते हैं यहां से खरीद होगे तो ज्यादा easy पड़ेगा और इन blueprints को खरीदने के लिए तुमको रेल्म करेंसी की requirement होगी ठीक है तो यहां पे तुमको blueprints दिख रहा होगा ठीक है तो यह blueprints buy करने हैं ठीक है लेकिन directly buy मत करना सबसे पहला काम है तुम्हारा blueprints में कि अगर तुम्हारे यहां पर क्या कहते है सैट वाला option खला हो तो उसके blueprint को purchase करो जैसे कि मेरे को यहां पर दिख रहा है कि cottage kitchen करके दिख रहा है तो यह जो है cottage kitchen जो है इसको purchase करना है हमको ठीक है यह तुम्हारा set purchase हो गया ठीक है या मैं बोलू बैपन फो यह copy purchase करो that's enough you know you can place a lot of item in that and coffee adapt energy gain कर सकते हो और यहां पर जो तुमको बोलो अब तुम पूछोगे यहां पर अलग-अलग color क्यू है तो यहां पर जो यह red color है यह तुम्हारा उन सेट्स को डिनोट कर रहा है जो indoor होंगे indoor in the sense कि चुमारा घर जो दिख रहा था ना उसके अंदर भी item place होते है वहां पर भी spaces होती है तो वहां पर भी item place कर सकते हो तो उनको डिनोट कर रहा है और जो blue वाला है वो external items को डिनोट कर रहा है यहां पर ठीक है तो यह purchase करना है सबसे पहले आप लोगों को ठीक है और उसके बाद exit करना है ठीक है यहां पर अब जाना है कहां बैक के अंदर बैक के अंदर तुमको दिखेंगे यह blueprints इनको करना है use यहां पर click करके अब तुमने यहां पर learn कर लिया है ठीक है ठीक है can be used in forging station आ गया है यहां पर लिखके यह तो already game हमको provide करके देता है या फिर बाकी भी खुलते हैं books के थुरू लेकिन मैं लोगों को हमेंसे recommend करूंगा कि हमेंसे यह जो main वाले Saturn इनको place करो इसमें ज्यादा adapter energy मिल रही तो अप्टी जितना ज्यादा मिलेगी उतना ज्यादा जल्दी आप लोग इनो सरेटीपोट का level up कर पाऊगे इजी पड़ेगा आप लोगता सेटीपोट level up कर पाना यहाँ पर तो यहाँ पर अब यहाँ पर जो आय का icon देख रहा होगा इस पर click करना है हमको यहाँ पर आय का icon क्लिक करोगा तो यहाँ पर दोचीजे आपको दिख रही होगी this furnishing set is favored wise following companion यह नहीं थी companion basically कि तुम्हारे जो character है यह game के जो character है वो किन को favor कर रहा है यह वाला क्या कहते है blueprint ठीक है अब तुम बूछोगे यह favor का क्या फाइदा फिर तो यहाँ पर फाइदा यह होता है कि जब भी तुम इन में सो कोई भी character प्लेस करोगे ना वो लोग वो character ना तुमको इस location पर जाके मतलब जहां पर भी blueprint को प्लेस करोगे वहां पर जाके तुमको यह primo jam देंगे समझते हो कितनी बड़ी currency होती है जैंसेन के लिए तो वो देंगे तो तुमको 20 प्रीमो मिलते हैं आई बिलीब सो इसके थुरू और हर गार कमपेनियन जो यहां दिख रहा है हर एक को प्लेस करेंगे 20 प्रीमो ले सकते हो यहां पर अब नीचे दिख रहा है required furnishing required furnishing या और दोस furnishing विच रेक्वार्ट टू क्रियेट देस blueprint यहां पर ठीक है blueprint लेने हैं तो यूजवली वह कर लेता हूं तो let me do that first यहां पर ताकि मेरे को याद रहे ही कौन-कौन से blueprint थे यहां पर ठीक है थाकि मैं टबी से डाइटली खरी सको ठीक है डाइटली हमको पर्चेस ही कर नहीं आइटम जाके क्योंकि हमारे पास होंगे नहीं यूजवली पत्थर और बूशिश तो तुमको डाइटली पर्चेस करने पड़ेंगे बाकि यह खरीद के क्राफ्ट करने पड़ेंगे यहां पे तो let's go let's do that यहां पे पहले जल्दी से और लेट मी रिमूव फ्यू आइटमस यहां पे ताकि एटमस प्लेश कर सके हमारे निउ फर्निशिंग जो आएगी उस i.s. प्लेश कर सके यहां पे लेटम टेक टेक आउट फ्यू आइटम्स यहां पे स्टेटी पॉर्ट में ओके नाव गुड इंग इस लुक्स गुड नाओ लेट्स सेव इट एन एक्जिट यहां पर लेस्ट को तुद अभी तुद अब ही हम चलते हैं रालम डिपोर्ट पर तुम्हारा फर्शिंग ब्लूप्रिंट जो होगा वहां सेक्सन में मिलेगा तुम्हारा यह आइटम सी कहें अब आइटम सको मैच करना है तो सबसे पहला मेरे को दिख रहा है मेरे स्क्रीन सॉट पर कि फिर वैपन रैक जो है लेट मी फाइंड दाट आप आप नोट आइडिया कहां पर मिलेगा देखना पड़ेगा मुझे क्योंकि रटा नहीं रहता है मुझे कुछ भी आए थिंग ओपन अइयर वर्कसाप यह एक चाहिए हमको यहां पर ठीक है और उसके अलावा यह चाहिए है विफोर्जिं टेवल चाहिए हम को यहां पर ठीक है ठीक है, बैपन रैक मुझे दिखनी रहा है, तो प्राबबली परचेस्ट होगा अलरेड़ी, I believe so, नहीं, यहाँ पे है, हाड़वूड बैपन रैक, मिल गया मुझे हाड़वूड बैपन रैक, लेकिन मुझे ग्रीन वाला नहीं मिला है, तो ग्रीन वाला प्राबबली परच परचेस करना है, which is old bell यहाँ परचेस करना है, next हमको परचेस करना है, it's like we are doing swapping right now, you know, यहाँ पर गेम पे, let me check few things यहाँ पर, I think अब bushes परचेस कर लेते हैं हम लोग, so let me find, यह ट्री यहाँ पर कहाँ है, जल्दी से, मुझे पता नहीं है, ट्री को क्या कहते हैं, तो मुझे मैच करना पड़ेगा, एकदम डिजाइन को, ठीक है, okay, overgone wild west है, इसका नाम, ठीक है, मैचर चिहुआ ट्री है, I think मेरे हिसाब से, यहाँ पर, and rocks परचेस करने है, which is denty rocks है, I think, यही वाल रॉक है, सारे rocks एक जैसे दिखते हैं, तो समझ में नहीं आता है, I think, तीनों की एक एक copy परचेस करने थी, I guess we are good यहाँ पर, let's, let's go for, क्या कहते हैं, अब यहाँ पर blueprint बनाने के लिए चलते हैं हम लोग, तो तुमको जब भी blueprint बनाना है, create furnishing, creation में जाना है, and जैसे कि तुमको दिख रहा होगा, अभी क्यूंकि हमारे trust rank कम है, तो दो ही slots unlock हैं यहाँ पर creation queue में, जैसे जैसे trust rank बढ़ेगा, और भी slots हमारे unlock होंगे, तो यहाँ पर दिख रहा होगा, कुछ items पर गाईसे यह रुमाल टाइप का बना है उपर साइड में, which is scroll यहाँ पर, तो यह items एक्चुली पहले learn करने पड़ेंगे हमको, ठीक है, let's do that, यहाँ पर learn कर लेते हैं, जल्दी से हम लोग items को learn कर दिया, अब यहाँ पर हमारा काम चालो होगा, तो कुछ items पर गाईस ऊपर साइड में, यह blue वाला symbol है, which represents your adaptor energy, ठीक है, तो जब भी जब पहली बार item आप craft करोगे ना, यहाँ पर, तो उसकी crafting complete होने के बाद तुमको adaptor energy gain होगी, ठीक है, तो, in case अगर तुम set नहीं place कर रहा हो, तो creation queue में डाल के at least items create करते जाओ, तो भी तुम्हारी adaptor energy gain होती जागी, लेकिन it's going to be slow for now, ठीक है, तो remember that guys, कि वो slow रहेगा थोड़ा सा, तो हम सबसे पहले जलते हैं, अपने वही blueprint को place करने के लिए, तो हमको पता है कि open-ear workshop चाहिए थी हमको, let's place that in creation queue, ठीक है, उसके बाद हमको चाहिए था, weapon rack, and हमको यह चाहिए था, तीन यहाँ पे, ठीक है, तो तीन craft करने पड़ेंगे हमको, अभी तुमको जैसा कि दिख रहा होगा guys, कि creation queue में मेरा full है, ठीक है, लेकिन we have the option get now, और उस तो यहाँ पे तुम देख सकते हो कि while of adaptor speed तुमको दिख रहा है, अब हम इसको use करेंगे, क्योंकि हमाँ पास 22 है, use करेंगे तुरंट अप्टेन करने के लिए इसको, यह तो हमको 11-12 गंटे वेट कना पड़ता, देखो, हमको directly blueprint obtained हो गया, and कुछ adaptor energy भी हमको मिली है, इसके Okay, now we are done with the creation of furnishing एक और चीज में add करना जो भूल गया तुम लोगों के लिए, अगर in case, like तुम लोगों को किसी furnishing के लिए ऐसे gray दिखती है न, तो उसका मतलब ही कि crafting possible नहीं है, लेकिन crafting के लिए क्या item कम पढ़ रहा है, वो check करो, तो यहां पर जैसे मेरे को बुड कम पढ़ रहा है, पाइ और वर्ल्ड, ओर वगरा फार्म कर रहा है, उसके थुरू ही बुड बना सकते हो, तो इसलिए अभी जो तुम्हारा ओर फार्मिंग है, काफी important हो चुकी है, गेम में, like I know कि यहां पे मेरा बुड मिसिंग है, फ्रेग्रेंट सिडार बुड मिसिंग है, 13, what I can do is just go for the fragrant cigar यहा कैते हैं, iron यहां पे, ठीक है, because these are easy to get and other resources are very hard to get, and rare भी है, बहुत अलग जगे काम भी आते हैं, यह तो बहुत कमी जगे काम आते हैं, तो IKC NEE को इस्तमाल किया करो, creation के लिए, अब यहां पे मैंने किया convert पे click देखो, यहां पे हमको मिल गया, would return, अब वो item जो था हमारा ब already ready crafting के लिए, ठीक है, and let me put few items in creation queue, ठीक है, ताकि adapt energy gain होती रहे, अब यहां पे मैंने item बना तो दिये हैं, ठीक है, अभी देखो, यहां पे achievement भी आ गई है, now what I need to do is, go for this finger icon again, ठीक है, outdoor furnishing में, यहां पे outdoor set में जाएंगे, go for this, and check if you are missing any item यहां पे, तो जैसा कि मेरे को दिख रहा है कि long pine table में बनाना भूल गया हूँ, और एक long pine table में बनाना भूला हूँ, तो वो मेरे को बना के आना पड़ेगा, ठीक है, यहां पे, जल्दी से tubby के पास, और में एक चीज और पता देता है, कि जैसे जैसे आपका सरेटी पॉट के लेवल इंक्रीस होगा, वैसे वैसे तभी भी ट्रांसफॉर्म होगा, तो यह भी एक अच्छी चीज है, यूनो, निउ आइटम्स खुलेंगे तुम्हारे पास सॉप में इसी से, ठीक है, तो इसे सब्सक्राइशन के उप से यूज निकालना पड़ेगा, एक, एक, लॉट मी गट दाट, लॉट पाइन टेवल, लेट सी कहां पर है, यह एक यह एक यह क्राफट बल नहीं है, एक अट जोग पर दो पाइन बूड कम पड़ रहा है, तो लेट स सब्सक्राइब और यहां पर तुरंद गेन करेंगे हम लोग गैट नाओ और आप अब ही हमारा हो चुका है इस क्रिएशन तियार नाओ वी अरेडि तो प्लेश नाओ फरनीशिंग यहां पर ठीक है तो लेट मीशी आइफा याइफ वी आइफ नहीं आपर एक सेगें लॉंग पाइंट टेवल अभी तक टियार नहीं हुआ है यह क्यूं बता रहा है आई थोड मैने बना लिया है ओके लेट मीशी आइफ आइफ में यहां पर है I think it's different long pine table and pine table में difference होगा कुछ probably हमने मिस कर दिया कहीं पर मेर को देखने दो एक सेकंड परभॉनियस नहीं probably कुछ मिस हो गया है मेरे से हहां पर यही दिक्कात है कुछ कुछ इटाम अगर मिस हो जाते है न फिर वो दिक्का जाती है मैंने गलत वाला उप्टेन कर लिया आइटम मैंने गलती से लॉंग पाइंट टेवल रहे गया था मेरा ठीक है नाव यार गोड़ाइगस यहां पर फार्निशिंग ठीक है आउट्डूर सेट पर चलते हैं अब यहां पर देखो गाईस यहां पर तुम्हारा यहां पर फार्निशिंग रेडी हो चुकी है प्लेस होने के लिए यहां पर तो अब यहां तुमको दिखा जाते हैं कि एक्चुली में गेन हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो इफ यू कैन सी यहां पर उपर साइड में 2750 दिखा रहा है हमारे अप्टेनर जी वनसाइप्लेस इट सुद इंक्रीज यहां पर तॉप साइड में बढ़ना चाहिए पांस तो ठीक है तो लेट्स स्टाट बाइप्लेसिंग इस रिमूव फ्यू आइटम से यहां पर जल्दी से जो अन्नेसेसरी लग रहा है थोड़े से क्योंकि प्लेस नहीं करने दे रहा है हमको स्टिल बोल रहा है कि बहुत ज़्यादा है यहां पर आइटम से बहुत आइटम प्लेस्ट है अल्रेड़ी लट मीं सी यहां पर प्लेस होना हो रहा है देखो 27 अभी जैसे ही सेफ करूंगा वैसे यह इंक्रीज हो जाएगा यहां पर देखो और हमेंसा लाइक गईज स्टेंट कि आइटम करूंrantिंव जैसे वहाँ इनक्रीज हो गया बाइप्स से वहाँ यहां पे तुमारा अडर्पलेस हो थे देखो पर यहां पे तुम्हारा पर फश्जिंग है 6 तो यहां पर तुम्हारा एक क्या कहते हैं तो हमको पता है कि आइटम प्लेस करने से अड़ाप्टर अजी गेन होती है ठीक है और आइटम क्रेट करने से अड़ाप्टर अजी गेन होती है तो वाट वाट वी कन दू इस वी कन क्रेट वन सिंग्यूलर आइटम यहां पर ठीक है वन सिंग्यूलर आइटम जो छोटा सा है मेबी सम्थिंग लाइक यू नो लेट्स फाइंट सम्थिंग मेबी चेयर बगारा कुछ देखते हैं यहां पर हम को मिल जाये तो इफ वी कन फाइंड एनिथिंग यहां पर है लेट में सी कुछ अगर छोटा सा मिले मेबी यह लैंप क्रिएट कर सकते हैं ठीक है लैंप को क्रिएट करकर के बहुत सारा लैंप बना सकते हैं हम लोग लेकिन मट्रियल रहेंगे कि नहीं रहेंगे एनफ तो में को देखना पड़ेगा वो चीज़ भी अपनो आइडिया ठीक है तो आइटम्स को प्लेस कर सकते हैं और अभी क्या है कि गेम ना अलाव करता है कि ओवरलैप कर सको आइटम्स को तो यू कन डू ओवरलैपिंग आइटम्स यहां पर आइटिंग वो इनेवल करना पड़ता है लेकिन जितना मुझे पता है यह काफी दायम हो चुका में को लास्टाइम जाते हुए स्नैप टुदी हाइट स्नैप टुदी ग्रेड फर फरनिशिंग यहां पर नहीं है देखना बड़ेगा मुझे एक्चुली काफी दायम बात कर रहा हूं तो यह चीज बाट यहां पर देखो कुछ फरनिशिंग हम को दिख रही है वी कन प्लेस यहां पर लेकिन आइटिंग प्लेस करने नहीं दे रहा तो हम स्मॉल फरनिशिंग प्लेस कर सकते हैं यहां पर इस पत्थर बगएर प्लेस कर सकते हो तुम लोग पढ़े हैं तुम्हारे इसके से पॉर्ट में अंदर चले जाओ जगे हैं तो मैं शन ते इंधर लैबल अप हो गया हमारा तो यहां पे यह देख सकते हो इस से तुम्हारा अचुली जल्दी होगा लेख यहां अगर ऐसे प्लेस करोगा रेंडम ली तो लेकिन जैसे अभी लोड कम है ना तो मैं और भी आइटम प्लेस कर सकता हूँ यहाँ पे देखो यह देखो ओवरलैप करकर करके प्लेस करते जाओंगा लेकिन बाद में पता है उठाने में दिक्का जाएगी क्योंकि बहुत सारे आइटम हो जाएंगे इसलिए मैं रिकमेंड क्योंकि इसमें पता है बाद में अगर जब तुम स्रेटी पॉटी करने जाओंगे तो तुमको हैक्टिक रहेगा लगेगा थोड़ा सा तो I won't recommend this but if you want to level up fast and you don't care about sanity pot that much you can do this thing you can do this thing here in the game you know uh companion we place कर सकते है तो एक ही companion प्लेस है तो मैं 4 companion प्लेस कर सकता हूं ठीक है like something like यहां पर मैंने प्लेस कर दी शांग लिंग फे बावरा प्लेस कर दी यहां पर काया प्लेस कर दिया मैंने यहां पर ठीक है और यहां पर maximum invite हो चुका है वैसे maximum invite high level पर 6 रहता है तो don't worry वह इंक्रीस होगा तुम्हारा यहां पर और उसके लावब पाइमान भी प्लेस कर सकते हो तुम ठीक है यह देखो ऐसे place करते जाो जितने मठीर्ण सब place करते जाओ तुम्हारा पास जओ बढ़े हैं एफिंग मेरे पास थोड़ी कम ही है material की तो हो सकता है मेरे पास heel जिलना रहें लेकिन तुम्हारे पास होगे तुम्हारे प्लेस कर सकते हो अड़ सब्सक्राइब कर सकते हैं तो ही तुमको वह गैन होगा तो यहां पर ऑफ्टेयाग श्रच बढ़ेगी इस से तम्हारी ठीक है लेकिन मैं स्टिल रिकमेंट करूँगा कि तुम सैट की तरह व पलेज करो का उससे बीधि फास्ट होगा लेकिन यह है कि पहले क्या था कि बुट्स फार्म करने पड़ते थे अभी बुट्स फार्म नी करने की जुरत है हम डियक्टली मट्रियल कर सकते हैं तो हो जाता है सैट भी हो जाता है लेकिन इफ यू आर लेजी यू कन डू दिस थिंग बट मैं सैट रिकमेंड करूंगा तुम लोगों को ठीक है जो भी इस देख रहा है और उसके अलावा गाइज तुम्हारा फ्यू मोर तिंग्स जैसे से तुम्हारे लाइक कुछ चीज़े और तुम खड़ी सकते हो यहां पर जैसे यह जेड़ पाथ फील्ड है यह तुम्हारा वेसिकली हेल्प करेगा कि तुमको अगर फार्मिंग करनी है किसी मतलब है यहां यह तुम्हारा तब हैल्प आएगा तियवाआ थ्यूपरटने में हेल्प करेगा इhtर से उधर दूसरे आइलेंड प प्लेस कर रहे हो ना मैप में हर चीज से एडाप्टल नेरजी मिलती है तुमको ठीक है and don't forget guys कि हमेशा ना at least मतलब जब तक खेल रहे हो जब तक मतलब मैक्जिमम लेबल तक ले जा रहे हो तब तक at least देली ना यह बाइल अधाप्टल स्पीड लेते जाओ क्योंकि यह पांच फर्निशिंग तुमको तुरंद बना के देगा at least डेली के तो यह यह लेना मत भूलना का भी ठीक है सस्ता पढ़ता है बहुत सस्ता है देखो 10 का है सिर्फ यहाँ पर तो लेना मत भूलना डेली यह चीज़ ठीक है उसके अलावा I think यहाँ पर तुम्हारे सीड्स मिलेंगे जो तुमको उसमें प्लेस करने हैं यह फील्ड वगरा जो है ना इनमें प्लेस करने के लिए सीड्स यहाँ पर मिलेंगे ठीक है उसके अलावा जैसे तुम ट्रस्ट रैंक तुम्हारा बढ़ेगा सानेटी पॉड में वैसे वैसे तुम्हारे यह अनलॉक होंगे यह ट्रस्ट रैंक के साथ यह चीज़े अनलॉक होंगी मैं यूजवली लोगों को प्रिफर करवाता हूँ कि हमेसा मतलब वीकली ट्रस्ट रैंक जितना जल्दी हो सकते अप्ग्रेड करके वीकली पता ट्रांजेट रेजलन लेना चालो करो बुक्स लेना चालो करो ताकि तुमको कमी ना आए ठीक है मोरा और एक्सेप्शन कम बहुत कमी कमी पढ़ती है लेकिन अगर लगती है तो यहां से ले सकते हो और सेंक्टिफाइंग एसेंस इस बेसिकली फॉर योर आटिफेट अप्ग्रेड के काम आता है तो यू केन यूज देट वहां पर बाकी मैं तुम लोग को रिकमेंड करूंगो कि हमेसा हीरो बिट और ट्रांजेंट रेजी लेना और कुछ मत लेना यहां से अंटिल अनलेस यू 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 अर वैरी मच रिक्वाइड यू नो बाकी सारी चीज लेक्ट यूजलेस है मेरे हिसाब से तुमको एक्स्टनली भी मिल जाएंगी यह सब चीज हैं और उसके अलावा तुम अपना लेक्रेल्म का डिजाइन स्विच कर सकते हो यहां पर जैसे तुम्हारे अनलॉक बढ़ेगा वैसे वैसे तुम्हारे डिफरेंट ब्लूप्रिंट्स अनलॉक होंगे तो तुम और भी मैप डिजाइन करके यहां पर प्लेस कर पाऊगे लेकिन एक चीज यहाद रखना जो भी करेंटली मैप एक्टिव होगा ना और उस मैप की जो एड क्याओ लएस की दूसरा वाला जसित प्लहारा फेवरेटा उस में तुम्हारा ना हो गया हो यह बूल गए तुम्हारे लाइक करयनसि दीरच आयीग that फिर बोलोगे कि मेरा trust rank इतना हाई है फिर भी मेरी currency की उधीर हो रही ही generate ठीक है तो यह बहुत ज्यादा required है उसके अलावा guys there are few small things यहाँ पर तो जैसे जैसे तुम्हारा like इन ऐडिया उसमें fit for king है ठीक है तो fit for king के लिए देखो अडाप्टरेजी 20,000 required है elegant के लिए सिब 6,000 required है तो जितना यदा तुम्हारा अडाप्टरेजी बढ़ेगा जितना तुम्हारा level increase हो गए यहाँ पर टीपॉट का जितना बढ़ेगा size टीपॉट का उतना यलदी देखो यहाँ पर realm currency का क्या कहते है recovery हो रही है usually जब तुम max level पर होते हो तो तुम्हारा two and half days में हो जाता है max realm currency and realm bounty accumulation is basically your co-op बाला जो होता है कि तुम्हारा जो friendship level जिससे बढ़ता है na companionship x भी बोल सकते हो वो यह है तुम्हारी realm bounty accumulation कहते है इसको यहाँ पर तो यह चीज में भूल ग accumulation actually तुम्हारा friendship का होता है कि co-op जो तुम्हारा friendship level होता है उसको increase करने का काम आता है तो यह चोड़ी-चोड़ी चीज हैंगा इस जो तुमको ध्यान देनी पड़ेंगी यहाँ पर जैसे कि तुम देख सकते हो कि currently मेरा adapter energy 7000 है accumulation rate 20 20 currency per hour है जो तुम्हारा friendship level है वो 4 per hour है ठीक ह है यहाँ पर तो यह और यह चीज है और यहाँ पर जब तुमको companion xp क्या करनी है तो यहाँ पर click करोगे gift box पर तो हर किसी को companion xp gain होगी और जब तुम्हारा जो currency होगी जो currently तुम्हाँ पर जमा होगी वो यहाँ से तुम इखटा कर सकते हो हमेशा तो यह भूलना मत हर दो द सको उसके अलावा आइंट थिंग सो इतना कुछ है टीपॉड में आपको लगता है जासे आपके टीपॉड लेवल बढ़ेगा काफी सी जग खुलेंगी काफी सी आपको देखने को मिलेगी लेकिन मैं आपको रिक्रमेंड करूगा कि सैट बना बना के प्लेस करो ताकि यू प्लूप्रिंट बनाना बहुत मुस्केल है ठीक है तब मत बनाओ लेकिन अगर इजी है तो बनाओ और इजी प्रीमोजेम गें करो गाइस ठीक है कि प्रीमोजेम मैटर्स इन इस गेम अलाट और टीपॉड जब आपको अच्छा लगेगा ना देखने में तब आपको और मुझे कमेंट में अबिस्टी बदा सकते हैं कि आपको नेक्सट वीडियो कौन से चाहिए है जिससे आपको गाइड मिल सके यूझा आप यह आप लोगों के लिए हेलफूल होगी काफी ज़दा बाबाइग गाईस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से लाइक सब्सक्राइब करना मत भूला वाइद अबे जाते जाते सारे बंदे